हाई फ्रेंड आज मैं आपको बता रही हूँ ओई जो आपके हेयर फॉल को और हेयर को ग्रोथ करने के लिए फाइदे मल है इसके लिए मैंने लिया है मस्टरोड दो से तीन कप यह आप अपने एकॉडिंग भी ले सकते हैं आपको कितना यूज करना है और मैंने तेल को करम कर ती है साती साथ मैंने लिया है दाल जिरी आपको एज लिया będziemy सकती है उसके साथ मैंने मैं लिया है एक चमच कलोंजी कलोंजी को के लिए और हेयर क्रोट के लिए बहुत फाइदे मंद है आप इसी यूज़ करिए फिर आप इसका रिजल्ट आप खुद देख सकते हैं क SiTP. करी जनी उसके पाद मैंने लिए एक चुमच हे अ मेती के ताने मेती के तने मेरत के हेयर में आप आप तॉह से कोस्त है इसको भी आढ़ करेंगी इस पूलने के लिए फाइदे मन्द है तो मैंने तीन चीज़ लिया अंतार चिनी, कलाँजी और मेती कटाना और इधर मेरे तेल गरम हो रहा है तेल मैंने स्यासो का तेल लिया है प्योर मस्टर्ड ओल मस्टर्ड आपके पॉल्डों के लिए बहुत फाइदर बन रहता है जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा ओल गरम हो चुका है और अब बारी आती है क्लें थोरे कम सिंद करने के इसमें में डालती हैं मेती, दालचिनी और कलाँजी इसे हम पकाएंगे पांश उनित तक अच्छा खोलाएंगे चाकि यह सब मिक्स हो जाए ओल के अंदर और इस पांश मेरे तक देखी इस पकाः मैंने पकाया इसे पांश मेर के बाद आप इसे ऊतार के थंडा होने के लिए रख देजिए इसको आप एक बॉटल में निकाल के रख देजी चान के या फिर आपश को ऐसी रख देजिए और ऐसी अप्लाइ करिये और आपके बाल ट्रस्ट में आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे जिसको हेर फॉल की प्रॉब्लम है हेर गुरूथ जिसके बाल हेर गुरूथ अच्छे से नहीं होते हैं गंजी बन की टैंटर पीस से अच्छा खासा हट सकता है और आप इसे अप्लाइ करें इपुन फाइले मंद है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लएगा तो प्लीस प्लीस सब्स्क्राइब माइ जैनल और लाइक माइ वीडियो कमेंट में लिखिए आपको ये मेरा वीडियो के इस कैसा लगा तक ये वोचिए